देखो, अभी Maharashtra ने एक ऐसे list को india की टॉप किया है जिसमें शेड्यूल्ड कास्ट जो है, जिनके पास MSME है, मतलब कोई ऐसा शेड्यूल्ड कास्ट का व्यक्ति है जो MSME ओन करता है। MSME का फुल फॉर्म है micro small and medium enterprises. ये हम डिटेल में आगे जानेंगे क्या होता है। तो अगर किसी का है तो वो Maharashtra में सबसे ज़्यादा है। मतलब अगर मान लो मैं मध्य प्रदेश में या छत्तीसगढ़ में रहती हूँ तो यहाँ पर जितने भी शेड्यूल्ड कास्ट के एंटरप्रेन्योर्स हैं जिनके पास MSMEs हैं, जिन्होंने MSMEs खोला है, ठीक है, medium small and medium enterprises खोला है, उनकी संख्या कितनी है? तो इसमें Maharashtra ने टॉप किया, मतलब Maharashtra में सबसे ज़्यादा, पूरे india में सबसे ज़्यादा शेड्यूल्ड कास्ट के ऐसे एंटरप्रेन्योर्स हैं जिनके पास MSMEs है, जो MSME ओन करते हैं। 96,805 ऐसे एंटरप्राइजेस हैं जो कि शेड्यूल्ड कास्ट ओन करते हैं, ठीक है। सेकेंड नंबर पे तमिलनाडु है जहाँ पर 42,997 ऐसे एंटरप्राइजेस हैं जो शेड्यूल्ड कास्ट ओन करते हैं। MSMEs की बात कर रही हूँ मैं, ठीक है। और राजस्थान में ऐसे 38,517 एंटरप्राइजेस हैं जो कि शेड्यूल्ड कास्ट ओन करते हैं। अब MSMEs क्या होते हैं, देखो MSMEs में जो शब्द है माइक्रो स्मॉल एंड मीडियम, ठीक है, एंटरप्राइजेस ई से आता है। तो माइक्रो एंटरप्राइजेस में वो इंडस्ट्री या वो प्लांट या वो मशीनरी आ जाएगी, मशीनरी समझते हो ना, मशीन्स वगैरह या उपकरण वगैरह, जिनमें आपने एक करोड़ तक का इन्वेस्टमेंट किया है उसको ख़रीदने में या उस प्लांट को लगाने में आपने एक करोड़ तक का इन्वेस्टमेंट किया है या फिर उससे कम किया है, और आपका जो टर्नओवर है वो पाँच करोड़ रुपए है या उससे कम है। स्मॉल एंटरप्राइजेस में वो आ जाएंगे, वो उद्यम, वो प्लांट या वो मशीनरी या फिर वो मशीन्स आ जाएंगे जिसमें आपने दस करोड़ रुपए या उससे कम लगाया है। ध्यान से सुनना, ठीक है, दस करोड़ रुपए या उससे कम लगाया है और आपका जो टर्नओवर है वो पचास करोड़ है या उससे कम है, ठीक है। और मीडियम एंटरप्राइजेस में वो उद्यम या वो प्लांट या वो मशीनरी या वो उपकरण आ जाएंगे जिसमें आपने पचास करोड़ तक का इन्वेस्टमेंट किया है, निवेश किया है, और या फिर उससे कम का किया है, या टर्नओवर है आपका ढाई सौ करोड़ या फिर उससे कम। समझ रहे हो MSMEs क्या होते हैं? कुछ नहीं होते हैं, छोटा सा इंडस्ट्री, प्लांट या कोई भी मशीनरी जो कि आपने लगाई है, आप खुद जिस पर काम कर रहे हो, आपका खुद का है वो, जिसके आप मालिक हो, ठीक है। तो इनको तीन भागों में बांट दिया गया है, माइक्रो, स्मॉल एंड मीडियम, और ई से है इंटरप्राइजेस। तो यही होते हैं MSMEs जिसकी list आई है कि शेड्यूल्ड कास्ट के इंटरप्राइजेस कहाँ पर सबसे ज़्यादा हैं, ठीक है। MSMEs कहाँ पर सबसे ज़्यादा, तो Maharashtra में शेड्यूल्ड कास्ट के सबसे ज़्यादा इंटरप्राइजेस देखे गए हैं, करीब करीब नब्बे हज़ार, ठीक है। और अगर आप नेशनल लेवल में देखो SC owned enterprises, मतलब शेड्यूल्ड कास्ट ओन कर रहे हैं जिन इंटरप्राइजेस को, वो india लेवल में देखोगे तो छः परसेंट, मतलब india के पूरे छः परसेंट SC हैं जो कि MSME enterprises ओन करते हैं। देखो MSME अगर किसी को भी खोलना है तो ऐसा नहीं है कि आपने एक एंटरप्राइज़ खोल दिया और आप बैठ गए, ऐसा नहीं होता है, ठीक है। इसके लिए अभी Udyam system of registration का जो एक्सटेंशन है उसको कर दिया गया है मार्च थर्टी वन दो हज़ार बाईस, मतलब इसके तहत आप मार्च इकतीस 2022 तक रजिस्ट्रेशन करवा सकते हो अपने MSME का। ये क्या होता है, Udyam system of registration जो है ये पहले था उद्योग आधार रजिस्ट्रेशन, इसको यही बोला जाता था। 2015 में इसको लॉन्च किया गया था। अब इसका नाम मतलब इसको रिप्लेस कर दिया गया है Udyam system of registration से, ठीक है। तो पहले क्या था, उद्योग आधार रजिस्ट्रेशन, और उसको रिप्लेस किया गया Udyam system of registration से। तो इसमें क्या करना पड़ता है, आपको जा कर के अगर आप कोई एंटरप्राइज ऐसा खोल रहे हो, MSME अगर आप खोल रहे हो, तो आपको जाके एक रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ेगा, ऑनलाइन पोर्टल में रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ेगा, ठीक है, जहाँ से आपको एक रजिस्ट्रेशन नंबर प्रोवाइड कर दिया जाएगा जो कि परमानेंट होगा, वो आपका रजिस्ट्रेशन नंबर होगा जैसे ही आप पोर्टल में जाके ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करोगे, ठीक है। Udyam Registration इसको कहते हैं। इस रजिस्ट्रेशन के कंप्लीट होने के बाद आपको एक रजिस्ट्रेशन मिलेगा और एक सर्टिफिकेट इशू होगा ऑनलाइन, जिसको ई सर्टिफिकेट आप बोल सकते हो। ये जो सर्टिफिकेट होगा इसमें क्यूआर कोड होगा, जिससे कि आप डायरेक्टली उस वेब पेज पर पहुंच सकते हो, उस पोर्टल के वेब पेज पर पहुंच सकते हो और एंटरप्राइज का जो भी डिटेल है आप उससे एक्सेस कर सकते हो। बार बार रिन्यूअल करा, रिन्यूअल कराने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। एक बार रजिस्ट्रेशन हो गया तो वो परमानेंट रजिस्ट्रेशन नंबर आपके पास ही रहेगा, उसको आपको रिन्यूअल कराने की बार बार ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। और अगर आप खुद रजिस्टर करना जानते हो तो अच्छी बात है, अगर आप किसी से कहीं से जाकर करवा रहे हो तो मैं आपको बता दूँ कि रजिस्ट्रेशन का जो प्रोसेस है ये टोटली फ्री है, कोई भी पैसा आपको नहीं देना है, कोई कॉस्ट कोई फीस नहीं देनी है किसी को भी, ठीक है, बिल्कुल फ्री है ये। तो अगर आप MSME खोल रहे हो तो पहले आप जाके Udyam system of registration के जो पोर्टल है उस पर ऑनलाइन रजिस्टर करो, अपने एंटरप्राइज़ का रजिस्ट्रेशन करवाओ, उसका डिटेल वगैरह दो, आपको ई सर्टिफिकेट मिलेगा जिस पे क्यूआर कोड होगा और आपको एक परमानेंट रजिस्ट्रेशन नंबर मिलेगा जो कि आपका ही रहेगा, उसको रिन्यू कराने की आपको ज़रूरत नहीं है। इससे काफ़ी सारे आपको फ़ायदे मिलेंगे, ठीक है। जब आप रजिस्ट्रेशन करवाओगे तो कोई भी डॉक्यूमेंट या कोई भी प्रूफ देने की आपको ज़रूरत नहीं है, आपको सिर्फ अपना आधार नंबर देना है, वही बहुत काफ़ी होगा, ठीक है। तो ये था टॉपिक जो कि करंट में था अभी, है ना, Maharashtra ने टॉप किया है इसलिए करंट न्यूज़ में आ गया था, तो इसलिए हमने इसको डिटेल में डिस्कस किया है। और Udyam system of registration को भी हमने डिटेल में इसीलिए डिस्कस किया है क्योंकि इसका जो लास्ट डेट है वो एक्सटेंड कर दिया गया है, थर्टी फर्स्ट मार्च 2022 कर दिया गया है। तो ये क्या होता है ये भी आपको पता होना चाहिए। MSMEs क्या होती है ये भी आपको बहुत अच्छे से पता होना चाहिए क्योंकि इंडिया में बहुत सारे MSMEs हैं। अब आप खुद सोचो, सिर्फ शेड्यूल्ड कास्ट की अगर नब्बे हज़ार से ज़्यादा MSME enterprises Maharashtra में है सिर्फ, तो कितने होंगे इंडिया में, लाखों है, ठीक है। तो कैसे इसको खोला जाता है, कैसे क्या किया जाता है, रजिस्ट्रेशन कहाँ करना पड़ता है, ये मैंने आपको डिटेल में बता दिया है। खुद भी अगर आप खोलना चाहते हो तो बिल्कुल खोल सकते हो, बस रजिस्ट्रेशन करवा लेना, ठीक है। तो I hope आपको ये टॉपिक समझ में आया होगा। कोई भी डाउट या कन्फ्यूजन हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। आज के लिए इतना ही, thank you.